vinesh Phogat Paris Olympic से डिस्क्वालीफाई हो गई है।
Disqualified on account of being overweight.
एक बड़ी खबर आपको बता देते हैं, Olympic में vinesh Phogat अयोग्य घोषित कर दी गई है।
जरा सोचिए, महीनों यहाँ तक कि सालों की hard work, strict dieting and full focus के बाद जब आप स्केल पर खड़े होते हैं और वो सिर्फ 100 ग्राम ज्यादा दिखाता, सिर्फ 100 ग्राम, और यही छोटा सा नंबर आपके सबसे बड़े सपने को तोड़ देता है। यही हुआ है हमारे भारत के टॉप रेसलर vinesh Phogat के साथ, जिन्हें सिर्फ 100 ग्राम ज्यादा वेट होने की वजह से Olympic से बाहर कर दिया गया। पर उन्होंने जो एफर्ट लगाया उसके लिए तो हैट्स ऑफ है। एक्चुअली उनका वेट 2 केजी ज्यादा था, बट वो दिन रात ट्रेनिंग करके अपना वाटर इनटेक कम करके यहां तक कि उन्होंने अपना बाल तक कटवा दिया, और जुनून इस कदर था कि उन्होंने अपने बॉडी से कुछ यूनिट ब्लड तक निकलवा दिया, पर उसके बावजूद भी 100 ग्राम वेट ज्यादा रह गया। और ये हमें याद दिलाता है कि जैसे जिंदगी में हर छोटी-छोटी बात मायने रखती है, सेम उसी तरह fitness में भी आपके हर छोटे-छोटे स्टेप्स मायने रखते हैं। और मैं जानता हूं कि हम में से ज्यादातर लोग ओलंपिक्स की तैयारी नहीं कर रहे हैं, बट ये vinesh Phogat की स्टोरी हम सारे लोगों के लिए एक सबक है। चाहे आप वेट लूज करने की कोशिश कर रहे हैं, या फिर आप मसल बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं, या सिर्फ आप फिट एंड हेल्दी रहने की कोशिश कर रहे हैं, आपका चाहे जो भी गोल हो, आपने नोटिस किया होगा कि कई बार हम लोग बिना कुछ सोचे समझे कोई कुकीज खा लेते हैं, कोई केक खा लेते हैं, या workout स्किप कर देते हैं और सोचते हैं कि यार एक दिन workout स्किप कर देने से या चीट कर लेने से क्या ही फर्क पड़ता है। पर सच तो ये है कि आपके हर छोटे-छोटे स्टेप्स वो कलेक्ट होते रहते हैं, इकट्ठा होते रहता है और उसका रिजल्ट आपको कुछ समय बाद पता चलता है। क्योंकि जिस तरह से fitness एक जर्नी है, सेम उसी तरह से मोटापा भी एक जर्नी है। कोई अचानक से मोटा नहीं हो जाता है। पहले वही 100 ग्राम 50 ग्राम नोटिस नहीं करने की वजह से, चीट करने की वजह से, क्या हो जाएगा अगर कुछ भी खा लेंगे या workout मिस कर देंगे, यही छोटे-छोटे स्टेप्स पे ध्यान नहीं देने की वजह से आप ओबीज हो जाते हैं, आपके अंदर मोटापा आ जाता है, आप मोटा हो जाते हैं। और vinesh Phogat के केस में 100 ग्राम का फर्क था कंपटीशन में बने रहने और बाहर होने में, पर हमें ये 100 ग्राम हमें किसी कंपटीशन से बाहर नहीं करेगा, बट ये हमें अपने गोल में सक्सेसफुल या अनसक्सेसफुल होने के बीच का डिफरेंस जरूर हो सकता है। और ये सिर्फ 100 ग्राम की बात नहीं है, ये 100 ग्राम कब केजी में बदल जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। और मैंने भी फील किया है कि आप फुल फॉर्म में होते हो, प्रॉपर ट्रैक पे होते हो, आप अच्छा फील कर रहे होते हो, फिर अचानक से जिंदगी आपको एक चैलेंज दे देती है। हो सकता है आप छुट्टी पे हो, या फिर कोई चैलेंजिंग काम आ गया आपको, या हो सकता है सिर्फ वन नाइट आउट हो, या सिर्फ एक स्ट्रेसफुल डे हो, और आप सोचते हो कि ये एक छोटी सी लत से क्या हो जाए, क्या ही फर्क पड़ता है। पर आप याद रखना कि हर एक रैप, हर एक मील, हर एक स्टेप्स मायने रखता है। और चाहे 100 ग्राम कितना भी छोटा क्यों ना लगे, यही छोटी छोटी डिटेल्स आपकी जर्नी को बना भी सकता है या बिगाड़ भी सकता है। तो हमें अपने fitness journey में हर एक छोटे छोटे डिटेल्स पे ध्यान देना चाहिए, हर एक छोटे छोटे डिटेल्स पे फोकस करनी चाहिए, जिससे हम लोग अपने गोल्स को सक्सेसफुली अचीव कर पाएंगे। तो ये था हमारा आज का वीडियो। I hope आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दो, और अगर आपने अभी तक अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और Instagram पे भी सेम नाम से MaxMohit Fitness के नाम से वहां भी जाओ, भाई को फॉलो करो, सपोर्ट करो। जो भी क्वेश्चन होगा आप वहां पर पूछ सकते हो, मैं आंसर जरूर करूंगा। मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। Love you all, take care.